दोस्तों, हिंदू धर्म में महाशिवरात्रि का पर्व महत्वपूर्ण माना जाता है। यह पर्व भगवान शिव और माता Parvati ko समर्पित है। इस दिन माता Parvati और भगवान शिव को शादी के बंधन में बंधे थे, इसीलिए दोनों की पूजा अर्चना करने से व्यक्ति को सुख का आशीर्वाद प्राप्त होता है। हिंदू कैलेंडर के मुताबिक हर साल फागुन माह के कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी तिथि को महाशिवरात्रि का पर्व मनाया जाता है। नमस्कार दोस्तों, mahabigha channel में बहुत बहुत स्वागत है। मैं धर्मेंद्र। दोस्तों, महाशिवरात्रि का एक ऐसे 10 उपाय बताने जा रहा हूं, तो वीडियो को लास्ट तक देखना। मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना, ताकि जब भी कोई ऐसा वीडियो लाए तो अपडेट मिल सके सबसे पहले। दोस्तों, पहला उपाय जो बताने जा रहा हूं, जिन व्यक्तियों को संतान की प्राप्ति नहीं होता है, इस उपाय को जरूर कर लेना। दोस्तों, शिवरात्रि के दिन आटे से 11 शिवलिंग बनाएं और 11 बार इनको अभिषेक करें। इस उपाय से संतान प्राप्ति का योग बन जाता है। नंबर 2, शिवरात्रि पर गरीबों को भोजन कराएं। ऐसे करने से आपको घर में कभी भी अनाज की कमी नहीं होगी और पितरों को शांति मिलेगी। नंबर 3, शिवलिंग पर बेलपत्रों पर सफेद चंदन से ओम नमः शिवाय लिखकर शिवलिंग पर चढ़ाएं, इससे आपको इच्छाएं होगी। नंबर 4, शिवरात्रि के दिन पानी में काले तिल मिलाकर शिवलिंग का अभिषेक करें और ओम नमः शिवाय का जाप करें, इससे मन की शांति मिलती है। दोस्तों, अगर आपका विवाह में अड़चन आ रहा है तो उपाय नंबर पांचवा उपाय आप जरूर करें। अगर विवाह में अड़चन आ रही है तो शिवरात्रि के दिन शिवलिंग पर केसर में मिलाकर दूध चढ़ाए, इससे जल्दी विवाह योग बन जाता है। छठवां उपाय है, शिवरात्रि पर भगवान शिव को तिल जौ चढ़ाए। तिल चढ़ाने से पापों को नाश होता है और जौ चढ़ाने से सुख में वृद्धि होता है। उपाय नंबर 7, महाशिवरात्रि के दिन जूही के फूल से भगवान शिव को पूजा करने से घर से दरिद्रता दूर भाग जाती है। उपाय नंबर 8, यदि आप लंबे उम्र चाहते हैं तो शिवरात्रि पर रोज दुर्भ घास चढ़ाएं। इससे शिव जी का और गणेश जी का कृपा से सुख समृद्धि बढ़ती है और आपका लंबी आयु होती है। उपाय नंबर नौ, दोस्तों आप मनचाहा गाड़ी चाहते हैं, इस उपाय को जरूर करें। शिवरात्रि पर रोज चमेली के फूल चढ़ाएं और शिव मंत्र का जाप करें, ओम नमः शिवाय का जाप करें, 108 बार रोज करें। उपाय नंबर दस, ये लास्ट में उपाय है दोस्तों। दोस्तों हनुमान जी का भगवान शिव को अंश अवतार है माना गया है। शिवरात्रि पर हनुमान चालीसा या हनुमान मंत्र का या हनुमान चालीसा का पाठ करना चाहिए। इससे शिव जी की प्रसन्नता प्राप्त होती है और इससे कृपा से भक्तों की सभी परेशानियों दूर होती है और सभी मनोकामनाएं पूर्ण होती है। तो दोस्तों महाशिवरात्रि पर इस उपाय को करना चाहते हैं तो आप इसका जरूर लाभ उठाइए और माता Parvati ko pasand karna चाहते हैं, पहले ही यूट्यूब पर वीडियो मैं बना के डाल चुका हूं, आप नहीं देखे तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। आप उस मंत्र को शिवरात्रि पर जरूर जाप कर ले, आपका सभी समस्या का समाधान निकल जाएगा। तो दोस्तों हमारा वीडियो कैसा लगा, वीडियो पसंद आया तो लाइक कर दीजिएगा और कमेंट में ओम नमः शिवाय जरूर लिखिएगा। धन्यवाद।